बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा जो लेक्चर है वो Ilm Badeeh के ऊपर है। हमने first year, second year, ninth, tenth Urdu के कवायद का सिलसिला शुरू किया है, जिसमें हम आसानी से उर्दू कवायद और ग्रामर को समझेंगे। इस सिलसिले में सबसे पहले इल्म बयान को बयान किया गया कि इल्म बयान क्या है और इल्म बयान की अक़साम तशबीह, इस्तिआरा, मजाज़ मुरसल और किनाया, इन चार अक़साम की तारीफ़ात, इनकी नसरी और अशार में मिसालें आसानी से समझी। अब हम Ilm Badeeh की तारीफ़ को समझते हैं और Ilm Badeeh की अक़साम को सिर्फ बयान करते हैं। इसके बाद हम इनकी अक़साम जो हमारी निसाबी किताब में शामिल हैं उनका मुताला करेंगे और आसानी से उनको समझने की कोशिश करेंगे। तो सनतें समझने से पहले Ilm Badeeh को समझना ज़रूरी है। इसलिए Ilm Badeeh की तारीफ़ क्या है, Ilm Badeeh क्या है, तो हम इसे सबसे पहले समझ लेते हैं। Ilm Badeeh उर्दू अदब की एक अहम किस्म और इल्म है। इसके लफ्ज़ी जो मानी हैं वो कलाम में नुदरत पैदा करना, कोई अछूती बात करना या ज़ाविया पैदा करना है। और Ilm Badeeh में अल्फाज के मानवी, हुरी हुसन और उन तरीका हाय के इस्तेमाल का मुताला किया जाता है जिनके ज़रिए कलाम के मानवी या ज़ाहिरी ख़ूबसूरती में इजाफ़ा हो जाता है। Ilm Badeeh में हम ऐसे अल्फाज ज़िक्र करते हैं जिससे कलाम के अंदर माने के एतबार से या ज़ाहिर के एतबार से उस कलाम के अंदर ख़ूबसूरती पैदा हो जाती है। और इस इल्म में हम मुख्तलिफ़ किस्म की सनतें बयान की करते हैं। अब इस इल्म के दो अहम हिस्से हैं, हम इन्हें समझ लेते हैं। एक अहम हिस्सा है सनाए लफ्ज़ी और एक अहम हिस्सा है सनाए मानवी। देखिए, सनाए लफ्ज़ी में हम वो सनतें ज़िक्र करते हैं जिनके अंदर लफ्ज़ के एतबार से खूबी होती है, और सनाए मानवी में हम वो सनतें ज़िक्र करते हैं जिनमें लफ्ज़ के बजाय उसमें माने के एतबार से खूबसूरती होती है। सबसे पहले सनाए लफ्ज़ी को समझ लेते हैं। सनत के जो लुग़वी मानी है वो बनावट के हैं। बनाने वाला सानिह कहलाता है और बनने वाला मसनू कहलाता है। जैसे कि ये कायनात अल्लाह पाक ने बनाई है और हम सब अल्लाह पाक की मसनूआत हैं। शायर भी जो है वो साने होता है और शायर भी लफ्ज़ों का पारिक होता है और लफ्ज़ों का नबाज़ या हकीम होता है।
हर शायर मानवी एतबार से लफ्ज़ों की नौ बर नौ शक्लें बनाता है। लफ्ज़ और मानी का रिश्ता नाजुक और पेचीदा होता है। बाज़ ने लफ्ज़ और मानी का जो रिश्ता है उसको जिस्म रूह का रिश्ता करार दिया है। अब शायर जो है वो लफ्ज़ी शोबदाबाज होते हैं और अपनी शायरी में मुख्तलिफ़ सनतें इस्तेमाल करते हैं, जिसका मकसद शेर के अंदर वो लफ्ज़ों के एतबार से खूबी ला खूबी लाना है और ख़ूबसूरती लाना है या माने के एतबार से खूबी और ख़ूबसूरती लाना है। सनाए लफ्ज़ी के तहत आने वाली बहुत सी सनतें हैं। हम यहाँ पे कुछ सनतों के नाम पढ़ लेते हैं। हम सिर्फ़ उन सनतों का मुताला करेंगे जो हमारी निसाबी किताब का हिस्सा हैं। ये सनत कल्ब सनाए लफ्ज़ी है, सनत सियाकत सियाकतुल आदाद, इसी तरह सनत तरसी। सियाकतुल आदाद को हम सनत अददी भी कहते हैं। सनत इहाम, सनत मनकूता, सनत गैर मनकूता और सनत कवाफ़ी। ये वो इसके अलावा भी कई सनतें हैं जो लफ्ज़ के एतबार से खूबी पैदा करती हैं। सनाए मानवी कलाम में इस्तेमाल होने वाली ज़ायद खूबियाँ अगर हमारे जहन को कलाम के मान मानवी हुसन की तरफ ले जाएँ तो इन्हें सनाए मानवी कहते हैं। यानी लफ्ज़ के बजाय माना की खूबसूरती हो तो वो सनतें सनाए मानवी कहलाती हैं। इस सनत में सनाए लफ्ज़ी के बरक्स गहरी सतहों को मलहूज़ ख़ातिर रखा जाता है और इसमें मानवी हुसन को अहमियत दी जाती है। सनाए मानवी के तहत आने वाली सनतों के नाम दर्ज ज़ैल हैं, जिन्हें हम आगे एक एक करके तफसील से पढ़ेंगे, लेकिन हम ज़्यादातर उन सनतों का मुताला करेंगे जो ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली हैं, ये हमारी निसाबी किताब का हिस्सा हैं। सनाए मानवी में सनत हुस्न तालील है, सनत लफ़ नशर है, सनत तज़ाद, सनत सवाल जवाब, सनत तजनीस, सनत जमा, सनत तफरीक, सनत इश्तिक़ाक़, सनत तकरार, सनत मरातुन नज़ीर, सनत तलमी, सनत मुबालगा, तजाइल आरफाना, सनत तनसीक सिफ़ात, सनत ताली, सनत मकर शायराना, सनत इदमाज, सनत आतला और सनत रद्दुल वगैरह। इसके अलावा भी कई सनतें हैं जो सनाए मानवी से ताल्लुक़ रखती हैं। अब यहाँ पे ये समझने की ज़रूरत ज़रूरत है कि Ilm Badeeh में कलाम में हुस्न पैदा करना होता है। अल्फाज वैसे भी खूबसूरत हैं, लेकिन अल्फाज को ज़्यादा हुस्न देने के लिए Ilm Badeeh का इस्तेमाल किया जाता है और Ilm Badeeh में सनतें होती हैं जिनमें से कुछ सनतें लफ्ज़ के एतबार से खूबी पैदा करती हैं, उन्हें सनत सनाए लफ्ज़ी कहते हैं, और कुछ जो हैं वो मानी के एतबार से खूबी पैदा करती हैं, उन्हें सनत सनाए मानवी, सनत मानवी या सनाए मानवी कहा जाता है।
तो उम्मीद है इस लेक्चर में आपको Ilm Badeeh की समझ आ गई होगी। हम इंशाअल्लाह आइंदा आने वाले लेक्चरों में मुख्तलिफ़ सनतें जो हमारी निसाबी किताब का हिस्सा हैं या फिर वो सनतें जो ज़्यादातर इस्तेमाल होने वाली हैं, उनका मुताला करेंगे और अशार के मिसालों से उनको समझने की कोशिश करेंगे। अगर आपको कोई बात समझ नहीं आई तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। आपने मेरे लिए दुआ करते रहना है। अल्लाह ताला आपको खुश रखें, सलामत रहें। वस्सलाम।